Hello friends, welcome back to my channel और मैं हूं आपके साथ अर्चना। फ्रेंड्स, जब हम सुबह सोकर उठते हैं तो हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को ठीक से काम करने में थोड़ा टाइम लग जाता है। इसीलिए सुबह सुबह खाली पेट कुछ भी ऐसा नहीं खाना चाहिए जिससे आपको गैस बने या फिर कब्ज़ या कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम हो। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि खाली पेट कौन-कौन सी चीज़ें आपको बिल्कुल नहीं खानी चाहिए। हमारे दिन की शुरुआत देखिए सुबह से होती है, इसीलिए सुबह की एक्टिविटीज़ और खाने पीने का असर पूरे दिन बना रहता है। इसीलिए सुबह का रूटीन हेल्दी रखना बहुत ज़रूरी है। अगर खाली पेट आप कुछ भी गलत खाते हैं तो पेट से जुड़ी प्रॉब्लम्स जो हैं आपको हो सकती हैं। इसीलिए खाली पेट कुछ भी ऐसा मत खाइए जिससे कि आपके पेट को नुकसान हो। तो आइए जानते हैं कि आपको खाली पेट कौन सी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। फर्स्ट देखिए फ्रेंड्स, जब आप खाली पेट हो तो आप खट्टे और रसीले फल खाने से बचें। खाली पेट संतरा, अमरूद, अंगूर, आम, मौसमी जैसे फल खाने से पेट में एसिड की मात्रा बढ़ जाती है और जिसकी वजह से डाइजेस्टिव सिस्टम पर भी गलत असर पड़ता है, क्योंकि इन फलों में फाइबर और फ्रक्टोज पाया जाता है जो कि खाली पेट पर आपको नुकसान पहुंचा सकता है। कुछ लोग कच्ची सब्जियां या सैलेड खाना भी बहुत पसंद करते हैं, लेकिन कच्ची सब्जियों और सैलेड में मौजूद जो फाइबर होता है, अगर वो ज़्यादा अमाउंट आप खाली पेट खाते हैं तो इससे आपको पेट में दर्द हो सकता है। इसीलिए जब आप खाली पेट हो तो खीरा, टमाटर या कोई भी कच्ची सब्जी खाने से बचें। इसके अलावा फ्रेंड्स, ज़्यादातर लोग अपने दिन की स्टार्टिंग एक कप चाय से करते हैं, लेकिन खाली पेट चाय या कॉफ़ी पीना नुकसान देता है, क्योंकि चाय और कॉफ़ी में कैफीन पाया जाता है जो कि गैस या कब्ज़ करते हैं। इसीलिए कोशिश करें कि खाली पेट चाय या कॉफ़ी ना पिए। खाली पेट पर आपको ठंडा पानी या कोल्ड कॉफ़ी जैसे ठंडी चीज़ें भी नहीं पीनी चाहिए। ठंडी चीज़ें खाली पेट पीने से आपका डाइजेस्टिव सिस्टम धीरे काम करने लगता है और इसीलिए खाली पेट ठंडे की जगह आप हल्का गर्म पानी पी सकते हैं। खाली पेट आपको ज़्यादा तीखा और मसालेदार नाश्ता भी नहीं करना चाहिए, क्योंकि ज़्यादा मसाले वाला खाना खाने से आपको इनडाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है या फिर पेट में ऐंठन हो सकती है। इसीलिए ज़्यादा स्पाइसी खाना खाली पेट ना खाएं। नेक्स्ट आता है केला यानी बनाना। देखिए, बनाना या केला वैसे तो काफ़ी अच्छा फल है, ये बॉडी को काफ़ी अच्छी एनर्जी भी देता है। केले में मैग्नीशियम और पोटेशियम भी काफ़ी अमाउंट में होते हैं, पर अगर आप खाली पेट केला खाते हैं तो इससे आपको पेट में बेचैनी या वॉमिटिंग जैसी परेशानियां हो सकती हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, जब भी आप खाली पेट हो तो ज़्यादा फाइबर वाली चीज़ें और ज़्यादा मीठा यानी फ्रक्टोज़ वाली चीज़ें खाने से बचना चाहिए, क्योंकि इससे आपका डाइजेस्टिव सिस्टम ख़राब हो सकता है और पेट से जुड़ी प्रॉब्लम्स आपको हो सकती हैं। इन सब के अलावा अगर आप अल्कोहल लेते हैं तो ये ध्यान रखें कि कभी भी अल्कोहल को खाली पेट मत लीजिए।
तो फ्रेंड्स, ये तो हमने बात की कि खाली पेट आपको कौन सी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। अब आपको बताते हैं कि अगर आप खाली पेट पर ये चीज़ें नहीं खाते हैं तो आखिर आपको क्या खाना चाहिए जिससे कि आपको किसी तरह का नुकसान ना हो। पहली चीज़, सुबह जब भी आप सोकर उठें तो आप खाली पेट रात भर के भीगे हुए बादाम खा सकते हैं। आप लगभग पाँच से सात बादाम डेली खा सकते हैं। इन भीगे हुए बादामों का छिलका उतार कर ही खाएं। भीगे हुए बादामों में विटामिन्स और मिनरल्स होते हैं जो कि पूरे दिन के लिए आपको एक अच्छा पोषण देते हैं। नेक्स्ट, खाली पेट पर जब आप गुनगुने पानी के साथ शहद पीते हैं तो इससे आपका डाइजेशन अच्छा होता है और आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ती है। खाली पेट गुनगुना पानी, नींबू और शहद आपके वेट को भी कम करने में हेल्प करता है। अगर आप खाने में लहसुन यानी गार्लिक का यूज़ करते हैं तो आप लहसुन की कुछ कलियां भी खाली पेट खा सकते हैं। इससे हाई बीपी और सांस से जुड़ी हुई परेशानियां कम होती हैं और बॉडी से टॉक्सिन्स जो हैं वो रिलीज़ होते हैं। खाली पेट आप एलोवेरा जूस या आंवले का जूस भी पी सकते हैं। इनके पीने के लगभग 45 मिनट यानी कि अराउंड 45 मिनट्स के बाद ही आप चाय या कॉफ़ी पिएं। इन सब के अलावा आप सुबह सुबह उठकर जीरे का पानी जो है बनाकर वो भी पी सकते हैं, वो भी खाली पेट पीना जो है अच्छा होता है। और फ्रेंड्स, लास्ट में जान लेते हैं कुछ ऐसे टिप्स जिनको आपको जानना ज़रूरी है। पहली चीज़ कि अगर आप चाय या कॉफ़ी लेते हैं तो साथ में कुछ हल्का स्नैक्स या बिस्किट ज़रूर लें। नेक्स्ट, जिन चीज़ों से आपको गैस या एसिडिटी होती है उन चीज़ों को खाली पेट बिल्कुल मत खाइए। खाली पेट आपको ज़्यादा शुगर वाली चीज़ें भी नहीं खानी चाहिए। अगर आप अंडा खाते हैं तो खाली पेट उबला हुआ अंडा खा सकते हैं। खाली पेट आप दलिया या ओट्स भी खा सकते हैं, इससे आपके सीने में जलन नहीं होती। फ्रेंड्स, लास्ट में ध्यान रखें कि खाली पेट कुछ भी एक बार में बहुत ज़्यादा अमाउंट में नहीं खाएं। तो फ्रेंड्स, यही था हमारा आज का वीडियो। I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रहा होगा। हम आगे भी आपके लिए ऐसे ही वीडियोस लाते रहेंगे। Thank you.